नमस्कार, welcome to Meenakshi's kitchen. Please like, share and subscribe. Navratri के बाद कुछ लोग नवमी करते हैं और कुछ लोग अष्टमी करते हैं। तो आज हम नवरात्रि या फिर अष्टमी के लिए थाली बनाएंगे। तो उसमें हम बनाएंगे पूरी, छोले, हलवा, aloo ki sabji और चावल की खीर बनाएंगे। तो सबसे पहले हम पूरी से शुरुआत करेंगे। पूरी बनाने के लिए मैंने दो कप आटा लिया है। इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और पानी डालकर इसका हम सख्त आटा गूँथ लेंगे। पानी हम धीरे धीरे डालेंगे ताकि आटा हमारा सख्त ही गूँथे। आटा मैंने गूँथ के तैयार कर लिया है। इसे हम ढक कर रख देंगे रेस्ट के लिए। तब तक हम और तैयारियां कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये kale chane उबाल कर रखे हैं। काले चनों को मैंने ओवरनाइट सोक करने के बाद दो से तीन सीटें आने तक उबाल लिया था। उसके बाद मैंने गैस को 10 minut के लिए स्लो पे कर दिया था। तो ये सॉफ्ट हो गए हैं और दबा कर देखें तो ये अच्छे से गल गए हैं। और जो मसाले लेंगे इनको बनाने के लिए डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम masala, एक चम्मच भुना जीरा पाउडर, चौथा चम्मच हल्दी लेंगे, एक बड़ा चम्मच अमचूर पाउडर लेंगे। चनों का हम पानी निकाल देंगे और इसे हम अलग रख देंगे। सिर्फ हम चने ही यूज़ करेंगे। एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे, उसमें चुटकी हींग की डाल देंगे। अब इसमें हम जीरा डाल देंगे। गैस को मीडियम हीट पर रखेंगे। जब जीरा चटकने लगे तो गैस को स्लो कर देंगे और गैस को स्लो करके इसमें हम सारे मसाले डाल देंगे और इन्हें चला लेंगे एक बारी। मसालों को हम कुछ सेकंड के लिए ही पकाएंगे। अब इसमें हम चने डाल देंगे और साथ में दो चम्मच पानी भी डाल देंगे हम चने का। गैस को मीडियम हीट पे करेंगे और मीडियम हीट पे इन्हें हम पकाएंगे जब तक चनों का पानी सूख ना जाए। तो चने हमारे तैयार हो गए हैं, इसका पानी भी सूख गया है। इसको हल्का हल्का मैश कर लेंगे इस तरीके से। छोले हमारे तैयार हो गए हैं। लास्ट में इनके ऊपर हम धनिया पत्ती डाल देंगे। और चला लेंगे इन्हें एक बारी। और एक बारी मिक्स करने के बाद इन्हें हम ढक कर रख देंगे।
अब हम aloo ki sabji बना लेंगे, उसके लिए दूसरी कढ़ाई रख लेंगे। इसमें भी हम दो बड़े चम्मच तेल के डाल लेंगे। एक चुटकी हींग की डाल देंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जब जीरा चटकने लगे तब इसमें हम चौथा चम्मच मेथी दाना डाल देंगे। अब इसमें हम दो टमाटर की प्योरी डाल देंगे। मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, उनको मैंने प्योरी कर लिया है। एक बारी चला लेंगे। अब इसमें हम नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, चौथा चम्मच गरम masala, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर। इनको मिक्स कर लेंगे अच्छे से एक बारी। अब इसमें हम उबले हुए आलू डाल देंगे। आलू को हम हाथ से क्रश करके ही डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर तीन उबले हुए आलू डाल रही हूँ इसके अंदर। चला लेंगे इनको एक बारी। आलू को हम मसाले में अच्छे से भून लेंगे जब तक masala साइडों में ऑयल ना छोड़ने लगे। तो मसाले ने साइडों में ऑयल छोड़ दिया है। इसमें हम डेढ़ कप पानी डाल देंगे। पानी आप उतना ही डालिएगा जितनी थिकनेस आपको ग्रेवी की चाहिए। गैस को तेज़ आंच पे करेंगे। एक उबाल आने पर गैस को स्लो कर देंगे।
और स्लो गैस पर इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए पकाएँगे। सब्ज़ी को हम दूसरे गैस पर ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम चावल की खीर बना लेंगे। मैंने कुकर रख दिया है गरम करने के लिए। इसमें हम चौथा कप भीगे हुए चावल डाल देंगे। चावलों को मैंने अच्छे से धोने के बाद आधा घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इसमें हम एक कप दूध डाल देंगे। इसमें हम एक कप दूध ही डालेंगे अभी, एक कप हम बाद में डालेंगे। ज़्यादा दूध इकट्ठे डालने से सीटी लगने पर वो बाहर बह सकता है। चौथा कप चीनी डाल देंगे। चीनी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा, जितना मीठा आपको पसंद हो। और ढक्कन लगाकर एक सीटी आने तक पकाएंगे। एक सीटी आने पर गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने पर एक बारी चेक कर लेंगे। चावल हमारे अच्छे से गल गए हैं, देखिए। अब हम गैस को फिर से जला लेंगे और इसमें बचा हुआ एक कप दूध भी हम डाल देंगे। आप चाहें तो चावलों को हल्का का मैश भी कर सकते हैं, अगर आपके चावल अच्छे से नहीं गले हैं तो। वन फोर्थ टी स्पून इलायची का पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास इलायची का पाउडर नहीं है तो आप एक इलायची डाल सकते हैं। कुछ केसर के धागे डाल देंगे। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट डाल देंगे। ड्राई फ्रूट जो आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर बादाम और किशमिश डाली है। चला लेंगे इसे एक बारी। एक उबाल आने पर गैस को स्लो कर देंगे और स्लो गैस पर इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे। तब तक हम हलवा बना लेंगे। हलवा बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में आधा कप घी डाल दिया है। अब इसमें हम आधा कप सूजी डाल देंगे। गैस को मीडियम हीट पे रखेंगे और सूजी को हम घी में भून लेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर की ना हो जाए, और चलाते रहेंगे इसे लगातार ताकि हर तरफ से बराबर भुन जाए। तो यहाँ पर हमने आधा कप घी लिया था, आधा कप सूजी ली थी, आधा कप ही हम चीनी लेंगे और तीन गुना पानी लेंगे, यानी डेढ़ कप पानी लेंगे। तो सूजी हमारी भुन गई है, ये देखिए अच्छे से भुन गई है ये। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी डालते समय हम थोड़ा पीछे हो जाएंगे। एक बार चला लेंगे इसे। गैस को तेज आंच पे करेंगे। अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। और लगातार चलाते रहेंगे इसे। तो हलवा हमारा बनने ही वाला है, ये देखिए इसमें पानी काफ़ी कम हो गया है। बस इसे एक से दो मिनट तक पकाएंगे हम।
हलवा हमारा तैयार हो गया है। लास्ट में इसके ऊपर हम बादाम डाल देंगे कटे हुए। आप चाहें तो काजू या किशमिश भी डाल सकते हैं। हलवे को हम ढक कर रख देंगे। अब हम पूरी बना लेंगे। पूरी के लिए आटे को हम फिर से मल लेंगे एक बार अच्छे से और इसकी हम छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। एक लोई लेकर इसको हम बेल लेंगे। जब तक हम पूरियाँ बेल रहे हैं तब तक मैंने ऑयल रख दिया है गरम करने के लिए, जिसमें हम पूरियाँ फ्राई करेंगे। ऑयल हमारा गरम हो गया है। गैस को तेज़ आंच पर ही रखेंगे और इसमें हम पूरी डाल देंगे फ्राई करने के लिए। पूरी को हल्के हाथ से दोनों तरफ से दबा दबा कर फ्राई कर लेंगे। एक तरफ से फ्राई होने पर इसे हम पलट देंगे और दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम पकाएंगे। तो पूरी हमारी फ्राई हो गई है, इसे हम निकाल लेंगे। ऐसे ही हम एक और बना लेंगे। पूरियाँ हमारी फ्राई हो गई है, हम थाली लगा लेंगे। तो थाली में पहले हम पूरियाँ रख लेंगे। अब उसमें हम चावल की खीर रख देंगे, aloo ki sabji रख देंगे, kale chane रख देंगे, suji ka halwa रख देंगे। आप चाहें तो इनमें से सिर्फ छोले, हलवा और पूरी भी बना सकते हैं। तो तैयार है हमारी नवमी या फिर अष्टमी के लिए थाली। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।